तो फ्रेंड्स यह देखिए रंग भी रंगे पॉंपॉम आज कल पॉंपॉम का फ्रेंड्स बहुत जदा क्रेज है चाहे हमारे ड्रिस में हो या फिर कोई भी डेकॉरेटिव आइटम्स में लगे हो तो आज मैं आपको बहुत ही इजी तरीके से पॉंपॉम बनाना और देखिए कितना सॉफ्ट स्पॉंजी है इसके लिए हमें देखिए मैंने कुछ कलर्स की और एक सीजर की जरूरत है उसको कट करने के लिए तो सबसे पहले हम फ्रेंड्स मैं थोड़ा बड़ा पॉंपॉम बना रही हूं तो मैंने तीन अपनी उंग्लियों का इस्तमाल क आपको जिस साइज का चाहिए उस साइज कि आप जैसे दो उंगली का बनाएंगे तो आपके छोटे बनेंगे मैंने तीन उंगलिया के इस्तमाल किया तो थोड़े बड़े बनेंगे तो इसे तरह अभी मैं इसको लपेटूंगी और फ्रेंड्स लपेटने के बाद उसको ब बराबर करते टाइम वह निकले ना साइज से तभी मैं देखिए एक लंबा धागा के वूल के ही लूंगी जिसको मैं बीच में बिलकुल सेंटर पे फॉर्स पे रखके अच्छे से बांदूंगी और यह देखिए कम से कम मुझे इसमें दो तीन गांट लगानी है ताकि यह बिलकुल टाइट बंदे यह देखिए बहुत ही इज़ी है फ्रेंड्स पॉमपम बनाना और आज कल आप कुछ भी लेने जाए कोई भी ड्रेस कोई भी आइटम उसमें पॉमपम का यूज बहुत ज़्यादा होता है इसलिए आप घर पे जरूर ट्राइ कीजेगा और यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेयर जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा और एक बर आप ट्राइ घर में अज ही जरूर करें कम से कम दो पॉम पॉम बना के भी जरूर ट्राइ करें तो यह देखें मैंने काफी टाइट इसको बांद दिया है और जो साइड में जो एक्ष्टा रहेंगे उसको भी मैं कट कर लूंगी सीजर से काफी खीच के हमें देख लेना है कि यह पूरी तरह से टाइट हुआ है कि नहीं और मेरी फ्रेंड्स आदत है मैं गांट एक से दो बार नहीं कम से कम चार बर जरूर लगाती हूं जब तक मैं खुद साटिस्वाइड नहों तो अब मैं साइड से उसको कट कर लूंगी दोनों साइड से कट करूंगी और जो एक श्टा जो लटके वें उसको भी मैं कट करूंगी और एक चीज का ध्यान रखेगा जब भी हम लोग यह कट करेंगे फ्रेंड्स तो कट करेंगा फिर से उसको दोनों हाथों के बीच में उसको गोल गोल जरूर घुमाईएगा इससे क्या है कि आपको पता चलेगा कि यह कि साइट से हमें कट करनी है अब यह काफी टाइट हो चुका है मैंने इस कोच्छे से हाथ से रब कर लिया क्योंकि हमें चप्ता तो करना नहीं तो सबसे पहले हम साइड के जितने भी किनारे में वह लटकन लटकन है वह हम लोग कट कर लेंगे और कट फ्रेंट्स ऐसा नहीं है कि कट हम लोग एक बार में बहुत ज्यादा ज्यादा करेंगे इसको फ्रेंट्स को कई राउंड हम लोग को कट करकर के घुमाना पड़ता है जैसे ऐसे हम लोग कट करेंगे आप देखते जाएंगे कि यह काफी सॉफ्ट बिल्कुल रूई जैसे हो जाएगी बिल्कुल रूई जैसी तो यह जो यह जो मैथड है बार बार दोनों हाथ के बीच में उसको गोल गूमाना वह आप जरूर करते रहिएगा जब भी कट फिर एक बार गोल गूमाएगे ताकि गोल रहा है चपता ना हो जाए ठोड़ा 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 करके हम लोग इसको कट करेंगे देखे फिर मैंने गोल किया यही प्रोसेज आप कई बार करिए करते करते फ्रेंट्स आप खुद ऐसा देखेंगे कि एक स्टेज पे आके यह बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा यह दिखेगा नहीं कि आपका यह उल है जब तक आप बिल्कुल अंदर जाके उसके हटा के नह तो मैं फिर बोलूंगी एक बार आप जरूर ट्राइब कीजिए और आप कितना भी मार्केट से ले फ्रेंट्स पर घर में आप कुछ बनाते हैं तो उसका कुछ और ही मज़ा होता है तो इस दिवाली फ्रेंट्स आप अपने जो खुद से जो कुछ भी डेकुरेशन के आइ जितने भी कलर के आपके पास भूल रहेगी उतने ही सुंदर आपके यह पॉंपम बनेंगे जैसे मैंने इसमें चार या पास तरह के वूल यूज किये हैं और एक चीज सबसे इंपोर्टेंट चीज फ्रेंट्स की यह जो वूल रहेगी यह मोटी वाली यूज बिल्कुल न तो आप शॉप पे जाएंगे वहां फॉर प्लाइवूल मांगेंगे तो वह जरूर आपको दे देंगे तो आप उससे यह ट्राइ किजेगा और आप घर में बैठे बैठे यदी 2-3 भी बना ले रहे हैं फ्रेंट्स जैदी आप टीवी देखते भी 2-3 बना ले रहे हैं तो आपके 3-4 दिन में अच्छे खासे पोंपो मी खटा हो जाएगा फिर आप आराम से कुछ भी बना सकते हैं उसके मैंने आपको ये काफी डिटेल में बताया है तो एक बात तो ट्राइ करना आपका बनता है फ्रेंड्स अब ये देखे किता ये बिल्कुल रूई जैसा सॉफ्ट दिख रहा होगा आपको इसको मैं फिर दोनों हाथों से खोल खोल के इसको देखोंगी ये बिल्कुल गोल हमें राउंड चाहिए और फिर साइट साइट से इसकी ट्रिमिंग करेंगे और ये जब पूरी तरह से बन जाता है तो इसकी जो कटिंग निगलती है ये बिल्कुल वूल दिखती ही नहीं है बिल्कुल वह रूई जैसी दिखती है सॉफ्ट जैसे वह फर आता है ना बिल्कुल वैसी दिखेगी ये तो अब लगभग मेरा पॉम पॉम रेडी हो चुका है कि यह देखिए इसको मैंने फिर से रब किया है कि अगया है हुआ है यह दो कि अधरी है झाल